इस बजट ने गरीब को धोखा दिया, नौकरी पेशा लोगों को धोखा दिया, मजदोर किसान छोटे उद्योग को धोखा दिया सारवजनिक शेत्र के दो बैंकों को बेचा जाएगा, कौन से बैंक होंगे हर बैंक वाला गेस कर रहा है दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल केरिडोर में 2548 गाओं की जमीनों को लिया गया है देश की जीडीपी का विकास वी शेप जैसा होगा, इस तरीके से होगा, देखिए, ऐसा और आप चाहें तो इसे विकास की विक्ट्री भी कह सकते हैं आज का बजट भारत के आत्मविश्वास को उजागर करने वाला है एक फरवरी को देश का आम बजट पेश किया गया इस आम बजट में वित मंतरी निर्मला सीतरमने करोना ठीका से लेकर सेनिक स्कूलों के खोले जाने तक का एलान किया मगर मिडल क्लास को इस बजट से कुछ खास नहीं मिला टेक्स पे उसको उमीद थी कि टेक्स सुधार के दिशा में सरकार कुछ कदम उठाएगी और टेक्स लैब में बिदलाव होगा पर ऐसा नहीं होगा हालांकि सरकार ने 75 साल से अधिक उमर के लोगों को ये छूट दे दी कि अब उन्हें इंकम टेक्स नहीं भड़ना होगा बजट के ठीक बाद प्रधान मंत्री मोदी ने देश को संभोधन किया उन्होंने कहा कि ये बजट ने भारत के आत्म विश्वास को उज्जागर करने वाला बजट है वर्स 2021 का बजट और साधारन परिस्तितियों के बीच पेश किया गया है इसमें इत्हारत का एसास भी और विकास का विश्वास भी है कोरोना ने दुनिया में जो प्रभाव पैदा किया उसने पूरी मानो जाती को हिला कर रख दिया इन परिस्तितियों के बीच आज का बजट भारत के आत्मविश्वास को उजागर करने वाला है और साथ ही दुनिया में एक नया आत्मविश्वास भरने वाला है आज के बजट में आत्मन निर्भरता का बिजन भी है और हर नागरिक हर वर्ट का समावेश भी है इस बार के बजट में सबसे अधिक फायदा हेल्ट सेक्टर को मिला जिसे इस बजट में 2.38 लाग करोड रुपए का बजट अवंटिट किया गया स्वास्त बजट में 135 फीजदी का इजाफा हुआ इस बार बजट, यूनिन बजट 2021 में इंशोरंस सेक्टर में 74 फीजदी तक FDI का एइलान किया गया है जो पहले सिफ 49 फीजदी था बजट में ऐसी कोई भी खोशना नहीं हुई जिसे आम मादमे को रहत मिले उल्टा तमाम चीज़ों पर कस्टम ड्यूटी और सरचार्च लगने की वज़े से मोबाइल समेथ बहुत सारी चीज़े महेंगी होने वाली है इस बजट पर वरिष्ट पत्रकार रवीश कुमार ने प्रतिकिरया दी और बजट में किसको फायदा हुआ और किसको नुकसान इस पर चलचा बिकी इस बार भी सरकार बहुत कुछ बेचने के लिए लेकर आई है अब आते हैं उन चीज़ों पर जो पूरी तरफ दिख जाएंगी या आधी बिकेंगी या थोड़ी थोड़ी बिक जाएंगी इनका अवचारिक नाम है Asset Monetization Program सारवजनिक शेत्र के दो बैंकों को बेचा जाएगा कौन से बैंक होंगे हर बैंक वाला गेस कर रहा है भारतिय जीवन वीमा निगम में सरकार अपने हिस्सेदारी बेच देगी इसके लिए IPO लाएगी गेल, इंडियन ओयल कॉर्परेशन, HPCL की पाइपलाइन को मोनिटाइज किया जाएगा इसे भी समझें बेचा जाएगा टायर 2, टायर 3 शहरों के हवाई अड़े बेच दिये जाएगे सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्परेशन के वेयर हाउस की भी हिस्सेदारी बेच दी जाएगी बजट को लेकर विपक्ष के और से प्रतिकिरिया आने शुरू हो चुकी है कॉंग्रेस पार्टी की नेतर रहुल गांदी ने ट्वीट कर बजट को लेकर तंज कसा उन्होंने लिखा गरीबों के हाथों में नगदी देने की बात तो भूल ही जाएए मोधी सरकार भारत की संपत्ती को अपने पूंजी पती दोस्तों को हैंड़ोवर करने की तैयारी कर रही है इस बजट ने गरीब को धोखा दिया नौकरी पेशा लोगों को धोखा दिया मजदोर किसान छोटे उद्योग को धोका दिया और उन सांसदों को भी धोका दिया जो वित मंत्री के बजटिये भाशन को सुन रहे थे जो चीजे देश की सुरक्षा और अस्मिता के लिए आवशक थी उनकी चर्चा तक वित मंत्री ने नहीं की त्रिणमूल कॉंग्रेस के सांसर डेरेक ओबरायन ने कहा कि भारत का पहला कागस रहित बजट शत प्रतिशत विजन रहित भी है इस फर्जी बजट का विशे भारत को बेचना है ममता बेलनर जी ने कहा कि ये जन विरोधी बजट है भारत के पहले पेपरलेस बजट में लगबग हर शेतर को बेच दिया गया इसमें असंगटित शेतर के लिए कुछ नहीं है उन्होंने कहा कि भाजपा सर्फ राष्टरवाद की बात करती है लेकिन हकीकत में वो ऐसे हैं जो राष्ट के संसादनों को निजी कमपनियों को बेच रहे हैं दिली के सीम केजरिवाल ने ट्वीट करते हुए लिखा ये बजट चंद बड़ी कमपनियों को फायदा पहुंचाने वाला बजट है ये बजट मेंगाई के साथ साथ आम जन मानस की समस्याय बढ़ाने का भी काम करेगा इस बजट पर कई सीनियर पत्रकारों ने भी बात की वरिष्ट पत्रकार पुने प्रसून बाजबई ने भी बजट को लेकर अपने वीडियो में बात की और कुछ एहम जनकारी दी कि इस बजट का मतलब ये है कि किसानों की इस्तिती धीरे धीरे और विकट होने वाली है इस विकट का मतलब ये है कि इस बात को पहले समझी हम इस बात पर आए इस बजट में के दिल्ली मुमबई इइंडस्ट्रियल केरीडोर में 2548 गाउं की जमीनों को लिया गया है लेकिन 2542 गाउं के जमीनी तो ले ली गई इसमें दादरी, नोएडा, गाजी अबाद उत्तर परदेश, इन तमाम जगों से किसानों की जमीन ली गई और एक केरीडर तैयार किया रहा है अब इसके पैरलल में आईए जब आप मेंस्ट्रीम मीडिया में जाएंगे तो इस बात का जिक्र होगा देखिए हमने कमाल कर दिया और अलग-अलग हाईवे क्रियेट करना है यह हाईवे उन राज्यों में क्रियेट किया जा रहा है जहां पर चुनाओ होने है केरल में 65,000 करोड से 1.5,000 किलोमेटर की सड़क बनाएगे चुनाओ होना है बजट को लेकर गोदी मेडिया की प्रतिक्रिया क्या है ये भी जान लेते हैं तो कि मोदी सरकार कह रही है कि ये आत्म निर्बर भारत को कोई नई ताकत और नई उर्जा देने वाला बजट है तो विपक्ष का कहना है कि मोदी सरकार ने किसानों और मजदूरों और आम आदमी को पूरी तरह से इग्रोर किया है और एक बार फिर ये सूट बूट और पूजी पतियों वाला बजट है तो आज बजट पर होगा सबसे बड़ा सववाद क्या ये आत्म निर्भर भारत वाला बजट है सरकार का नुमान है कि देश की जीडीपी का विकास वी शेप जैसा होगा इस तरीके से होगा देखिए ऐसा और आप चाहें तो इसे विकास की विक्ट्री भी कह सकते है इसे विकास का की विक्ट्री शेप या वी शेप भी कह सकते है कोरोना वाइरस की वज़े से जीडीपी की विकास दर में जो गिरावट पिछले एक साल में हुई उसकी ना सिर्फ भरपाई हो जाएगी बलकि अगले वित्तिय वर्ष यानी 2021 और 2022 में भारत का GDP विकासदर 11% से भी ज्यादा हो सकता है ऐसा अलग-अलग अनुमानों में बताए गया है बजट को लेकर कुछ पत्रकारों ने अंदोलन का रहे किसानों से भी बात की और उनकी रहे जानने की खोशिश भी की बजट में किसानों के लिए सरकार ने जो कुछ भी दिया इस पर भी पत्रकार किसानों से सवाल करते नजर आए देखिये उसका को रोड मैप तो है नहीं ना उसके बारे में कोई जानकरी दी गए भी कितने पैसे रखे हैं किस तरह से आये दुगनी होगी एक तर्प किसानों के डीजल पर 4% सेस लगा दिया गया तो ये तो और बोज बढ़ेगा डीजल पर 4% सेस की ख़बरे आ रही है तो ये कर्शी में जुटलाइज होता है डीजल तो अब कोई रोड मैप पता चले तब ही नभी जो खाद के दाम बढ़ रहे हैं प्रस्तिसाइट के बढ़ रहे हैं भीज के बढ़ रहे हैं खेति मिशिणरी के बरे Agr के खरचा तो अथिक बढ़ रहा उपाजाई नहीं जारा पूरा तो पहले किसान कर्ज के काण मैं खूद प मुछ सख नहीं है अब देश को करोना के बाद अपना पहला बजट मिल चुका है और इस पर राजनीती भी खूब जारी है अब आगे देखना ये होगा कि किसको इस पजट से फायदा होगा और किसको नुकसान पंजाब रुडे रिपोर्ट